नए कपड़े ख़रीदने की दो वजह होती है, जैसे कि जब बदलती फैशन होती है तो हम नए कपड़े खरीदते हैं और जब हमारे साइज़ में बदलाव आता है तो भी हमें नए कपड़े ख़रीदने पड़ते हैं और वो जो कपड़े हमारे होते हैं वो बिल्कुल पुराने नहीं होते, लेकिन कभी कभार हम ऐसे कपड़े रह जाते हैं। तो आज मैं ऐसे ही कपड़े यूज़ करने के थ्री आइडिया आपके लिए लेके आई हूँ। तो यहाँ पे मैं देख रही हूँ कौन कौन सी चीज़ें हम यूज़ करेंगे और कुछ क्या क्या बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने पहले ले लिया है ये टी शर्ट। तो दो टी शर्ट है जिसमें जिसमें से हम रीयूज़ करेंगे। तो सबसे पहले मैंने ये टी शर्ट लिया और नीचे से मैंने थोड़ा सा कट कर लिया है। ये जो ऊपर की प्रिंट है ना वो मुझे बहुत ही प्यारी लग रही थी, तो मैंने सोचा चलो इसी में से कुछ अच्छा सा बनाते हैं। तो इसीलिए मैंने सबसे पहले नीचे से कट किया, उसके बाद ऊपर से भी कट कर लिया। अब देखिए ये साइड से ना हम क्या करेंगे, ऐसे फोल्ड कर लेंगे दोनों साइड से। फ्रेंड्स आप इसी तरीके से फोल्ड कर लीजिएगा। देखिए आइडिया कुछ ऐसे हैं जो आप झटपट जल्दी जल्दी से बना सकते हैं। तो अब हम टू फिंगर की इस तरीके से फोल्ड करेंगे, इस टू फिंगर की जगह छोड़ते हुए या फिर वन पॉइंट फाइव इंचेस, और दोनों साइड ऐसे आपको फोल्ड कर लेना है। और अगर आपके मशीन में नहीं चल रहा हो जेरी मटेरियल तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आप कागज़ रख के स्टिच कीजिएगा। उसके बाद हम नीचे की ओर स्टिच करेंगे। देखिए हो चुका है, अब हम इसे सीधा कर लेंगे। और यहाँ पे लेंगिस जो होती है उसी में से मैंने स्ट्रिप की थी, पुराने कपड़े का ही हम रीयूज़ कर रहे हैं, तो उसी कट करके मैंने डोरी रेडी कर ली थी। दोनों डोरी की 48 इंचेस है। और हम डोरी को इन कैसे करेंगे, देखिए यहाँ से हमें इन करना है और देखिए दूसरी साइड से हम इस तरीके से इन करेंगे यहाँ से निकालते हुए। अब जो दूसरी डोरी है वो सामने की साइड से इन करना है, हमें आमने सामने डोरी को डालना है जैसे पोटली बैग में बनाते हैं। अब हम यहाँ पे एक नॉट लगा लेंगे। नॉट लगाने के बाद आप ये कॉर्नर पे स्टिच कर देना है। देखिए कुछ इस तरीके से कॉर्नर पे आपको स्टिच करना है ताकि ज़्यादा आपको मेहनत ना करनी पड़े और सारे ऑर्गेनाइज़र आप बना सकें, सारी चीज़ें बना सकें। तो ये जो इस तरीके से आप बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं। ये देखिए मैंने ये प्रांसी के लिए ट्यूशन बैग बनाया है और उसे बहुत ही अच्छा लगा और बहुत ही कंफर्टेबल भी लगा। और आप इस तरीके से वेजिटेबल रखने के लिए भी बना सकती हैं छोटी-छोटी इस तरीके की पोटलियाँ जो बहुत ही यूज़फुल होती है। और हमारी जो वेजिटेबल है उसमें जो पानी आ जाता है ना वो सब कुछ इस तरीके से सोख लेता है। उसके बाद हम जाएंगे सेकंड आइडिया की ओर। तो इसमें बहुत ही सिंपल आसान तरीके से हम हमारी अलमारी में जगह कैसे बनाएं उसके लिए मैं आइडिया बता रही हूँ। तो टी शर्ट को हम फोल्ड करेंगे, थ्री बाय थ्री इंचज़ का बॉक्स बनाएंगे।
और हमें यहाँ से कट लगाना है। और नीचे से हमने पहले से टी शर्ट में स्टिच कर लिया है ताकि कोई दिक्कत ना आए। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा नीचे से स्टिच है और थ्री बाई थ्री इंचेस का बॉक्स बनाया है और अब हम जहाँ से स्लीव्स है वहाँ से कट लगा लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने ऊपर से कट लगा लिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए ऐसे हमें सेंटर में मार्किंग करनी है फोल्ड करके। तो यहाँ पे जो हमारा थ्री इंचेस पे कट पूरा हो रहा है ना, वहाँ तक आपको कट लगाना है। मैं थोड़ी आगे निकल गई थी लेकिन मैंने फिर स्टिच करके जोड़ लिया है, तो आप आगे मत निकलिएगा। जो हमारा साइड से बॉक्स स्टार्ट हो रहा है थ्री बाई थ्री इंचेस का, वहीं तक हमें जाना है। अब ये जो थ्री बाई थ्री इंचेस का बॉक्स थी उसे फ्लैट बिछा ले और फिर यहाँ पे उल्टी साइड से स्टिच कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हमने स्टिच कर लिया है उल्टी साइड से और मैं बता रही थी ना थोड़ी मैं आगे निकल गई थी, उसे मैंने पैक कर लिया है, हमें वहाँ आगे नहीं निकलना है। अब हम इसे सीधा कर लेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से हमें सीधा कर लेना है। देखिए इसमें कुछ हमें यूज़ नहीं करना पड़ेगा, डायरेक्टली टी शर्ट ही हम यूज़ करेंगे। तो नीचे से जो कॉर्नर है ना थ्री बाई थ्री इंचज़ के बॉक्स का हमने फ्लैट किया, वहीं से उसे पकड़ते हुए एक ऐसे प्लेट लेनी है। देखिए आप देख सकते हो मैंने कैसे ली है, उसी तरीके से आपको सामने की साइड भी प्लेट लेनी है। देखिए कॉर्नर से मैं ऐसे सीधा पकड़ रही हूँ, फिर ऊपर की ओर ऐसे प्लेट ले रही हूँ। अब अच्छे से हम इसे सेट करेंगे। देखिए हमने सेट कर लिया है, मैं आपको बता रही हूँ। तो नीचे का जो बॉटम पार्ट रेडी हो चुका है और ऊपर हमने स्टिच कर ली। उसके बाद आप इसे कैरी करने के लिए हैंगर ले लीजिए और इसे यहाँ पे अटैच करके फोल्ड करके स्टिच कर लीजिएगा। तो आप देख सकते हो ये हमारा ऑर्गेनाइज़र रेडी है। नीचे का जो बॉटम पार्ट था हमारा, आप उसका नाप लेंगे तो टेन बाय सेवन इंचज़ का होगा। तो ये जो कार्डबोर्ड मैंने कट किया है वो भी मैंने टेन बाय सेवन इंचज़ का कट किया है, उसे नीचे डाला और देखिए कितनी अच्छे से बहुत सारे कपड़े आप अलमीरा में रख सकते हैं। तो यहाँ पे जो ऑर्गेनाइज़र हमारा बनकर रेडी हो चुका। उसके बाद हम लेंगिस का यूज़ करेंगे। इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं है। मैंने पानी का बोतल ले लिया, उसी के नाप से मैंने ये नीचे का जो एक पैर का पार्ट था उसे कट किया है और इसे नीचे से स्टिच करके इसे ऐसे पहना दिया, देख लीजिए, और इसका नाप ले लीजिए। अब हम क्या करेंगे, दो डोरी मैंने कट की है, जो मैंने ये आमने सामने ऊपर का ऐसे नाप लिया है, देखिए, और साइड में मैंने कट लगा दिए और ये डोरी को सेफ्टी पिन की मदद से, जैसे हमने ट्यूशन बैग में डोरी एंटर की वैसे ही यहाँ पे आपको एंटर कर देनी है आमने सामने। तो यहाँ पे मैंने वीडियो थोड़ा स्पीड कर दिया था क्योंकि ये बहुत ही इजीली है, आप जल्दी से बना सकें। तो दोनों साइड हमने डोरी एंटर करके नॉट लगा दी। अब हम पानी के बोतल में चला लगाएंगे ये कवर तो बहुत ही प्यारा सा हमारा कवर बनकर रेडी हो चुका है। आप कहीं पे भी इसे ऐसे डोरी पकड़ के कैरी कर सकते हैं। अब छोटे छोटे जो टुकड़े बचे थे मैंने उसे भी इस तरीके से कट कर लिया और आप इसे किचन में सफाई के लिए यूज़ कर सकते हैं, मंदिर में सफाई के लिए ये छोटे छोटे टुकड़े आप यूज़ कर सकती हैं वाइप्स की तरह। तो होप करती हूँ आज का वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।